तो इस साल के ऑटो एक्सपो में मैंने विज़िट किया था। ऑटो एक्सपो में बेसिकली क्या नई गाड़ियाँ आ रही है, क्या नई टेक्नोलॉजी आ रही है गाड़ियों से रिलेटेड, उसके बारे में पूरा एक्सपो लगा था। तो हाल ही में भारत सरकार ने ethanol को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया था एज अ flexi fuel. तो ethanol बनता कैसे वो अभी हम फिर किसी दूसरे वीडियो में जानेंगे। लेकिन जो गाड़ियों से रिलेटेड नई टेक्नोलॉजी आ रही है, नया फ्यूल टाइप आ रहा है फ्लेक्सी इंजन, जिसमें flexi fuel डलेगा जो कि ethanol पे बेस्ड है, तो उसके बारे में हम इस पर बात करेंगे। तो flexi fuel engine पे बेस्ड गाड़ियाँ already China, Europe, United State, Brazil में पॉपुलर है और सेंटर चाहता है कि India में भी अब flexi fuel गाड़ियाँ चलें जो कि ethanol से चलेंगी। और आपको ये जान के खुशी होगा कि India जो है फिफ्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ethanol का। तो ethanol पे जो बेस्ड गाड़ियाँ चलेंगी जिसमें हम पेट्रोल और ethanol के मिक्सचर से चलाएंगे, वो आप फ्यूचर में 2025 के बाद आप देख सकते हो कि हमें ऐसी गाड़ियाँ मार्केट में अवेलेबल होंगी। तो आप देख सकते हैं flexi fuel car यहाँ पे अवेलेबल है इस एक्सपो में, साथ ही साथ बाइक्स भी हैं, वो हम आगे देखेंगे। तो flexi fuel engine आखिर है क्या? तो flexi fuel engine में हम पेट्रोल और ethanol का मिक्सचर से गाड़ी चलाएंगे। उसमें बेसिकली हम 20% ethanol रखेंगे, 80% पेट्रोल, और लेटर ऑन हम धीमे धीमे टेक्नोलॉजी विकसित करके हो सकता है 100% ethanol पे भी गाड़ियाँ चलाएं। हालांकि Brazil में 80% ethanol और 20% पेट्रोल के मिक्सचर से भी गाड़ियाँ चलती हैं। तो बेसिकली यही टेक्नोलॉजी फ्यूचर में हम बहुत जल्दी भारत में भी देखेंगे। तो आप ये सारी बाइक देख पा रहे हैं, ये सारी flexi fuel से चलती है। तो आप देख सकते हैं कि ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चर कार और बाइक्स में हमारे अब flexi fuel का यूज़ होने वाला है। सारे मैन्युफैक्चर इसको धीमे धीमे ईजिली अडॉप्ट कर पाएंगे। तो flexi fuel engine काम कैसे करता है? इसमें क्या होता है कि सेंसर लगा होता है जो कि ethanol और पेट्रोल के मिक्सचर का रेशियो को अच्छी तरह समझ के उसको फ्यूल टैंक से लेके इंजन के अंदर इंजेक्ट करता है और उसके बाद उसका कंबशन होता है जिसके द्वारा हमारा इंजन वर्क करता है। तो इस वीडियो में आपने ऑलरेडी देखा कि मारुति, टोयोटा, इवन टाटा भी flexi fuel engine को यूज़ करने वाला। और साथ ही साथ अगर टू व्हीलर्स की बात करें तो देखिए पल्सर भी मौजूद थी, होंडा की बाइक्स भी है, इवन सुजुकी भी अवेलेबल है यहाँ पे, जिसमें कि टू व्हीलर में भी हम flexi fuel का आराम से यूज़ कर सकते हैं।
तो अब हम बात करेंगे फ्लेक्सी फ्यूल के पॉजिटिव और नेगेटिव साइड का। तो देखिए, जो फ्लेक्सी फ्यूल है उसमें हम ethanol और पेट्रोल के मिक्सचर का यूज़ करते हैं। उससे क्या होता है कि पोल्यूशन बहुत कम हो जाएगा और साथ ही साथ जो हमारा ये मिक्सचर वाला फ्यूल होगा इसकी प्राइस भी काफ़ी कम होगी। और वहीं बात करें इसके नेगेटिव साइड की, तो देखिए पेट्रोल और डीजल के मुकाबले जो स्पीड है, जो पावर है, वो हमें इसमें नहीं मिलेगी। लेकिन फ्यूचर में जैसे जैसे हम टेक्नोलॉजी इंप्रूव करेंगे तो हम फ्लेक्सी फ्यूल में भी वो पावर, वो स्पीड हम निकालेंगे।